साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल इस समय आपके लिए एक बहुत बड़ी खबर लेकर आया हूं। दोस्तों, इस समय कर्नाटक चुनाव के बाद जिस तरह के घटनाक्रम बने, उसमें प्रधानमंत्री मोदी को अपमानित करने का, उन्हें बेइज्जत करने का, उन्हें गाली देने का विपक्षी दल और नेता कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। Kejriwal हो, आम आदमी पार्टी हो, RahulGandhi हो, कांग्रेस के नेता हो, तमाम तरीके से उन्हें, उनके लिए जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है वो घोर आपत्तिजनक है। लेकिन जानते हैं इसका जवाब अंतर्राष्ट्रीय तौर पर मिल रहा है और ऐसी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जो आपको गर्व से भर देंगी। लेकिन यही तस्वीरें इन विपक्षी पार्टियों को तिलमिलाने के लिए काफी हैं, डंक के समान है। आपके सामने मैं आठ तस्वीरें रख रहा हूं और ये सभी तस्वीरें अभी दो तीन दिन की ही, की ही हैं, आप जान लीजिए। और कुछ तस्वीरें आपने देखी होंगी, लेकिन जो चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूं ना, आप यकीन मानिए, जैसे कहते हैं ना कि एकदम मिर्ची की तरह से अंदर तिल मिला जाना, मिर्च लगने की जगह तरीके से, वैसे ही Kejriwal, कांग्रेस और तमाम जो विपक्षी पार्टियां हैं, नेता हैं, उनके लिए ये मामला है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको ये बता पाऊं कि ये कितनी बड़ी चीज़ है, क्योंकि कई लोग कहते हैं ना कि अरे ऐसा क्या है, भारत का पहले भी सम्मान होता रहा है। और जो घटना, मतलब घटनाएं ऐसी कि कोई प्रणाम कर रहा है, कोई पैर छू रहा है, कोई मतलब ऑटोग्राफ मांग रहा है, ऐसी घटनाएं, इन घटनाओं का अगर महत्व आपको समझना है तो आपको एक कहानी सुनानी पड़ेगी। और ये कहानी जानते हैं किसकी है? इस्लामिक सहयोग संगठन ओआईसी, जो मुस्लिम देशों का संगठन है। 2019 में प्रधानमंत्री मोदी जब, जब उनकी सत्ता थी तो जानते हैं इस देश के विदेश मंत्री सुषमा स्वराज को चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था। शायद आप भूल गए होंगे, लेकिन इससे उलट एक और घटना मैं आपको बताता हूं, और इसी इस्लामिक सहयोग संगठन की, और ये प-, मतलब उन्नीस सौ उनहत्तर की घटना है जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी। आप बड़े ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, तभी आपको अंदाजा होगा कि मोदी के होने का मतलब क्या है। उन्नीस सौ उनहत्तर में इस्लामिक सहयोग संगठन यानी ओआईसी की स्थापना हुई थी, और जानते हैं इसकी पहली बैठक कहां हुई थी? मोरक्को के रबात शहर में। लेकिन भारत को न्योता नहीं मिला। पाकिस्तान मतलब मुस्लिम देशों का संगठन था, लेकिन मुस्लिम दुनिया में दूसरे सबसे ज्यादा कहाँ रहते हैं? भारत में रहते हैं, लेकिन भारत को नहीं मिला। तो इंदिरा गांधी ने प्रयास किया कि भाई हमें भी बुलाओ। तो मोरक्को में जो राजदूत हैं उनका नाम था गुरबचन सिंह, तो उनसे कहा कि भाई कोशिश करो यार कि हमें भी इसका इनविटेशन मिले। उन्होंने कोशिश की और इनविटेशन मिल भी गया। और जब इनविटेशन मिल गया दोस्तों, तो इंदिरा गांधी के मंत्रिमंडल के एक बड़े जो मंत्री थे फखरुद्दीन अली अहमद, जो बाद में राष्ट्रपति भी बने, उनको भेज दिया गया मोरक्को। इनविटेशन मिल गया था, वो अपने होटल में ठहरे थे। इस बीच जो पाकिस्तान है उसने इतना विरोध किया और उस समय इसके जो नेता थे तानाशाह याह्या खान, उसने ये कहा कि अगर भारत को न्योता दिया गया तो हम छोड़ देंगे, हम नहीं इस संगठन में रहेंगे। और जानते हैं क्या हुआ? मोरक्को में जो इसका संगठन का की बैठक हो रही थी, भारत को कैंसिल कर दिया गया। और जो भारत के मंत्री हैं कद्दावर, इंदिरा गांधी के मंत्री, जिनका नाम था फखरुद्दीन अली अहमद, जो बाद में राष्ट्रपति बने, वो अपने होटल से निकल चुके थे रबात में, जहां बैठक होनी थी, और उस बैठक स्थल से उन्हें वापस भेज दिया गया। आप सोचिए, भारत का कैबिनेट मंत्री, इंदिरा गांधी जैसी प्रधानमंत्री, और उसका कैबिनेट मंत्री इनविटेशन देने के बाद एक दूसरे देश की शहर से, बैठक स्थल से बाहर कर दिया गया। लेकिन अब आप आइए 2019 में, जब ओआईसी की बैठक होती है तो क्या होता है? लाख मना करता है पाकिस्तान, लेकिन ओआईसी कहता है कि नहीं, भारत को ही चीफ गेस्ट बनाएंगे। और फाइनली ये होता है कि ओआईसी की बैठक में मोदी के भारत की विदेश मंत्री वहां चीफ गेस्ट बनती है और पाकिस्तान नहीं जाता है। विदेशों, जो बाकी देश हैं उनको कोई फर्क भी नहीं पड़ता है। अब इन परिस्थितियों में दोस्तों आप आज के हालात की तुलना कीजिए। और एक बात और याद रखिए, राजीव गांधी जब श्रीलंका गए थे तो क्या हुआ था याद है ना? जान लेने की कोशिश हुई थी, वो भी एक घटना याद रखिए। अब मैं आपको आज की परिस्थितियों की कुछ चीजें दिखाता हूं। जैसे आपको देखिए, इन दिनों Kejriwal तो लगातार अनपढ़ बता रहे हैं ना मोदी जी को। एक और बयान आपको सुनाता हूं, बिल्कुल हाल का बयान है, वैसे तो मेरे पास सारे बयान हैं पुराने, आपको ताजा बयान सुनाता हूं जब अध्यादेश लाने के बाद चीजें हुई हैं, सुन लीजिए।
मैं तो बार बार कह रहा था कि सरकार को पढ़ा लिखा पढ़ा लिखा होना चाहिए।
और इसके बाद आम आदमी पार्टी एक ट्वीट करती है, जानते हैं क्या लिखा है इसमें? संविधान का हत्यारा और कितना गिरेगा मोदी, गिरेगा मोदी। आप सोचिए, ऐसा लग रहा है जैसे इनके स्कूल का कोई लंगोटिया यार है, इस देश का प्रधानमंत्री नहीं है, कितने बड़े हैं, लेकिन लिखता है और कितना गिरेगा मोदी। यही हाल RahulGandhi का है दोस्तों। पीएम को अपमानित करने का, जलील करने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। हालांकि वो उसमें कामयाब नहीं होते, ये तो सब जानते हैं, लेकिन लगातार वो निशाना साधते हैं। अब मैं आपको जयराम रमेश का एक ट्वीट दिखाता हूं। इस वीडियो को ट्वीट किया है और जानते हैं क्या लिखा है? सैडली नोबडी टू हग। इस वीडियो में ये दिखाने की कोशिश की है, एक एडिटेड क्लिप, कि पीएम मोदी जी सेवन समिट में अलग थलग पड़ गए हैं और मैक्रोन जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं और joebiden आपस में बात कर रहे हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, जिस समय Kejriwal पूरा गैंग पीएम मोदी को अनपढ़ बता रहा है, जिस समय कांग्रेस तमाम तरीके से दुष्प्रचार कर रही है, उसी समय पूरी दुनिया ने ऐसी ऐसी तस्वीरें दिखाई, आठ ऐसी तस्वीरें जो इस देश के लोगों को तो गर्व से भर देंगी, लेकिन ये जो पूरा सिस्टम है ना, उनके लिए बड़ा दर्द देने वाला है। अब मैं आपको वो तस्वीरें दिखाता हूं दोस्तों जिससे इनको बड़ा कष्ट होगा, बहुत दिक्कत होगी। एक एक करके तस्वीर दिखा रहा हूं, आप देखिए तस्वीर नंबर वन। अभी जयराम रमेश ने ये दिखाया था ना कि मोदी जी अलग थलग पड़ गए, ये तस्वीर उनके लिए है। इस वीडियो में देखिए कैसे पीएम मोदी पूरे कॉन्फिडेंस के कॉन्फिडेंस के साथ मैक्रों के साथ बातचीत करके शाबाशी देके ठोकते हैं और फिर आगे निकल जाते हैं। इसका मतलब है कि जयराम रमेश जी ने जो वीडियो दिखाया ना, वो उन्होंने गलत तरीके से दिखाया है। सच तो कुछ और है, असली वीडियो तो ये है। लेकिन खैर, मैं अब जो वीडियो दिखाऊंगा ना, उसमें उनको तकलीफ होगी। तस्वीर नंबर दो, ये वीडियो बड़े ध्यान से देख लीजिए। कांग्रेस को, Kejriwal को पूरी, माने ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, पूरी दुनिया के लिए ये वीडियो हेडलाइन है दोस्तों। हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन हो रहा था, सारे नेता अपनी अपनी जगह पर बैठे थे और उस दौरान मोदी के एक तरफ दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति और दूसरी तरफ फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों बैठे हुए हैं। तभी america के राष्ट्रपति joebiden अंदर आते हैं और आते ही वो अपनी सीट पर नहीं बैठते हैं, बल्कि आगे बढ़ जाते हैं और आगे बढ़ते हुए मोदी के करीब पहुंचते हैं। जब मोदी जी को लगता है कि अरे क्या ये मेरे पास आ रहे हैं, तो वो उठते हैं और बाइडेन उन्हीं के पास आते हैं, उनसे मिलते हैं, उनसे बातचीत करते हैं और फिर वापस मोदी जी अपनी सीट पर। और joebiden भी किसी से नहीं बात करते हैं, आप देख लीजिए, बल्कि अपनी सीट की ओर आगे बढ़ते हैं। और आप देख लीजिए, ये है असली तस्वीर, यानी दुनिया का सबसे ताकतवर देश का सबसे ताकतवर राष्ट्रपति मिलने के लिए, सिर्फ मिलने के लिए एक ही व्यक्ति को अगर चुनता है तो वो प्रधानमंत्री मोदी है। ये है तस्वीर। अब ये देख करके ये पूरा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम क्या कहेगा, आप सोचिए। अब मैं आपको तीसरी तस्वीर दिखाता हूं। ये तस्वीर देखिए, क्वाड समिट की है। इसमें पीएम मोदी के अलावा joebiden, ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज और japan के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा भी हैं। अब इस फोटो के साथ दोस्तों इस खबर को टू विंडो में देखिए, तब आपको पूरा संदर्भ समझ में आएगा। अमेरिकी राष्ट्रपति joebiden प्रधानमंत्री मोदी से ये कह रहे हैं कि america में भी लोग आपके दीवाने हैं, इसलिए मुझे आपका ऑटोग्राफ लेना चाहिए। ये कह रहे हैं और ये कह रहे हैं मोदी को उन्होंने बताया कि america में बड़ी संख्या में लोग आपसे मिलना चाहते हैं, जिसके लिए उनके पास, मतलब joebiden के पास कई आवेदन आ रहे हैं, मतलब सिफारिश पहुंच रही है लोगों की। बाइडेन बोले, मुझे आपके कार्यक्रमों के लिए लोगों से अनुरोध मिल रहे हैं जो मेरे लिए बड़ी चुनौती बन गया है। अभी प्रधानमंत्री मोदी america भी जा रहे हैं, वहां भी उनका पूरा सम्मान किया जाएगा, तो उसके लिए आवेदन आ रहा है और ये बात america का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री मोदी से कह रहा है। सोचिए कितना बड़ा कद बन गया है, किस प्रकार का नेतृत्व प्रधानमंत्री मोदी ने दिया है कि पूरी दुनिया के लोग दीवाने हैं और इस बात को खुद अमेरिकी राष्ट्रपति बता रहे हैं। अब आप आगे बढ़िए, तस्वीर नंबर चार पर आइए। अब इसी तस्वीर के साथ दूसरी खबर को जोड़िए। क्वाड समिट के दौरान ही ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज ने एक अनोखी बात कही और जानते हैं क्या कहा? उन्होंने कहा कि सिडनी में बीस हजार की क्षमता वाला कम्युनिटी रिसेप्शन है, लेकिन फिर भी वो सभी अनुरोधों को पूरा करने में सक्षम नहीं है। दरअसल दोस्तों, अभी प्रधानमंत्री मोदी सिडनी में है और कल उनका एक बहुत ही बड़ा भव्य कार्यक्रम होना है और उसकी कैपेसिटी तो बीस हजार ही है, लेकिन हजारों की संख्या में लोगों का आवेदन आ रहा है और ये वहां के प्रधानमंत्री से कहा जा रहा है और ये बात खुद वो बता रहे हैं। तो ये है प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता, इस देश के नेतृत्व के प्रति लोगों का विश्वास, जिसको खुद australia के प्रधानमंत्री बता रहे हैं। अब मैं आपको तस्वीर पांच नंबर वाली दिखाता हूं। इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिए दोस्तों। ऐसी तस्वीर पूरी दुनिया में कभी नहीं दिखाई पड़ी आज से पहले कि किसी देश के प्रधानमंत्री को किसी दूसरे देश के प्रधानमंत्री ने पैर छूकर प्रणाम किया। कभी देखा आपने? ये तो भारत की परंपरा है, विदेशों में कहां होता है। लेकिन जानते हैं, प्रधानमंत्री मोदी जब प्रशांत महासागर में स्थित papuanewguinea देश में पहुंचे तो वहां के प्रधानमंत्री JamesMarape खुद एयरपोर्ट पर मौजूद थे और उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी का सम्मान करते हुए उनके पैर छू लिए और इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने भी मारे, मारापे की पीठ पर थपथपाते हुए उन्हें उठाया। अब ये क्यों है जानते हैं? क्योंकि जब कोरोना से पूरी दुनिया में हाहाकार मचा था, america ने मना कर दिया था कि हम किसी को अपना वैक्सीन नहीं देंगे, तब भी प्रधानमंत्री मोदी ने इस देश की चिंता की थी। यहाँ की स्थिति बहुत खराब थी, उन्होंने यहाँ भी कोरोना वैक्सीन भेजी थी। आज उसी देश ने, उस देश के प्रधानमंत्री ने, इस देश के प्रधानमंत्री के पैर छूकर भारत का सम्मान किया है, भारत के करोड़ों लोगों का सम्मान किया है। जो कहते हैं ना इस देश के 140 करोड़ लोगों का ये सम्मान है, ये प्रधानमंत्री मोदी का केवल सम्मान नहीं है। अब और आगे बढ़िए, तस्वीर नंबर 6 पर आइए, इस वीडियो को देखिए। papuanewguinea ने, उनके प्रधानमंत्री ने तो पैर छुए, लेकिन इस देश ने एक नया रिकॉर्ड बना दिया। प्रधानमंत्री मोदी के लिए सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। जानते हैं इस देश की परंपरा क्या है? इस देश की परंपरा है कि यहां सूर्यास्त होने के बाद किसी भी विदेशी मेहमान का राजकीय सम्मान के साथ स्वागत नहीं होता। लेकिन इस देश का सम्मान करने के लिए, भारत का सम्मान करने के लिए, भारत के लोगों का सम्मान करने के लिए, प्रधानमंत्री मोदी के लिए इस देश ने उस परंपरा को तोड़ दिया। रात को पूरा राजकीय सम्मान हुआ, सांस्कृतिक कार्यक्रम के आयोजन किए गए। अब आप आइए सातवीं नंबर तस्वीर पर। अब ये सारी खबरें चली रही थी दोस्तों कि अचानक पता चला कि फिजी ने प्रधानमंत्री मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से नवाजने का फैसला किया है। और ये सम्मान फिजी के पीएम सितिवेनी राबुका की ओर से वैश्विक नेतृत्व को देखते हुए पीएम मोदी को दिया गया है, फिजी का सर्वोच्च सम्मान। अब जब फिजी ने दे दिया तो जो देश papuanewguinea इतना सम्मान दे रहा है वो भला कैसे चूके। तो तुरंत ये भी खबर आ गई दोस्तों कि इस देश ने भी, मतलब papuanewguinea ने भी प्रधानमंत्री मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान से नवाजने का फैसला किया। papuanewguinea ने अपने सर्वोच्च सम्मान, वहां का जो सम्मान है उसका नाम है the grand companion of the order of Logohu, उससे प्रधानमंत्री मोदी को सम्मानित किया है। और जानते हैं दोस्तों, आज तो दो देशों का मिला है, कुल मिलाकर देखें तो पूरी दुनिया में 16 देशों ने अपने सर्वोच्च सम्मान से प्रधानमंत्री मोदी को सम्मानित किया है, खुद को भी सम्मानित किया है, इस देश के 140 करोड़ लोगों को भी सम्मानित करने का फैसला किया है। अब आपको मैं एक उदाहरण के साथ अपनी बात खत्म करता हूं कि जैसे आज 2000 के नोट बंद करने पर जो ज्यादा चीख रहे हैं, तो आप भी समझते होंगे कि जो ज्यादा चीख रहे हैं, जो ज्यादा हल्ला मचा रहे हैं, इसका मतलब है उन्हीं का सबसे ज्यादा काला धन बर्बाद हुआ है। तो आज जब प्रधानमंत्री मोदी को पूरी दुनिया सम्मानित कर रही है, इस देश का नेतृत्व करने के लिए हर कोई उनकी ओर आतुरता से देख रहा है, ऐसे मौके पर प्रधानमंत्री मोदी को अपमानित करने का, बेइज्जत करने का या उनके खिलाफ गलत शब्दों का इस्तेमाल करने का प्रयास वही लोग कर रहे हैं जिन्हें इस बात से पीड़ा होती है कि पूरी दुनिया भारत का इतना सम्मान क्यों करती है। तो कुल मिलाकर दोस्तों, ये दो तस्वीरें आपको दिखाने का प्रयास किया। कई सारी घटनाएं, सिर्फ ये दो तीन दिन की घटनाएं हैं और इन घटनाओं को सही कॉन्टेक्स्ट में समझ सकें, इसीलिए मैंने ओआईसी इस्लामिक सहयोग संगठन का उदाहरण भी आपके सामने रखने का प्रयास किया। उम्मीद है दोस्तों कि बाकी वीडियो की तरह ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आया होगा और आपसे निवेदन है कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।